हेलो प्यारे बच्चों, मेरी कक्षा में आप सभी का स्वागत है। और ये है कक्षा पाँच, हिंदी का पाठ चार, ek boond, जो एक कविता है। हम सभी अपने भविष्य के बारे में कुछ ना कुछ सोचते हैं कि आगे चलकर क्या होने वाला है और हम क्या करना चाहते हैं। तो इसी से संबंधित हमें यहाँ पे दो प्रश्न दिए गए हैं। क्या आप जानते हो कि आप बड़े होकर क्या बनोगे? तो आप सबने कुछ ना कुछ सोचा होगा कि आप बड़े होकर क्या बनना है, बनना चाहते हैं। क्या आप जो सोचते हो वही होता है? तो क्या जो हम सोचते हैं हमेशा वही होता है? कभी-कभी होता भी है और कभी नहीं भी होता है। तो इस कविता में हम यही चीज़ें सीखने वाले हैं। ज्यों निकलकर बादलों की गोद से थी अभी एक बूंद कुछ आगे बढ़ी, सोचने फिर यही जी में लगी, आह क्यों घर छोड़कर मैं यूँ कढ़ी। तो जैसे ही बूंद, एक पानी की बूंद जो बादल से निकली थी, जैसे वो कुछ आगे बढ़ी, वो सोच में पड़ गई कि मैं अपना घर छोड़ छोड़कर क्यों निकली हूँ। कढ़ी मतलब होता है निकलना। दैव मेरे भाग्य में है क्या बदा, मैं बचूँगी या मिलूँगी धूल में, या जलूँगी गिर अंगारे पर किसी, चू पड़ूँगी या कमल के फूल में। तो जो ये बूंद है जो अपने घर से यानी कि बादल से निकल चुकी है, वो ये सोच रही है कि हे भगवान, मेरे भाग्य में, मेरे भविष्य में क्या बदा है, क्या होने वाला है, मैं बचूँगी या फिर धूल में मिल जाऊँगी, या फिर किसी आग में जलकर गिर जाऊँ, जल जाऊँगी, या फिर किसी कमल के फूल पर गिरूंगी। तो ये सारा कुछ किसके मन में चल रहा है? इस बूंद के मन में चल रहा है। जैसे हम भी किसी भी काम को करने के लिए निकलते हैं तो हमारे मन में बहुत सारे सवाल आते हैं, बहुत सारे डाउट्स आते हैं कि आगे क्या होने वाला है, हम जो कर रहे हैं वो सक्सेसफुल होगा कि नहीं। तो ये सारी चीज़ें ऐसे ही इस बूंद के मन में भी चल रही हैं। बह गई उस काल एक ऐसी हवा, वह समुंदर और आई अनमनी। एक सुंदर सीप का मुंह था खुला, वह उसी में जा पड़ी मोती बनी। तो फिर क्या हुआ, उस टाइम पे कुछ ऐसी हवा चली कि वो अनमनी, बिना मन के ही समुद्र की ओर चली गई। बूंद तो कहीं और जाने वाली थी, लेकिन वो बिना अनमनी मीन्स बिना मन के समुद्र की ओर हवा की वजह से मुड़ गई। और फिर क्या हुआ, एक सुंदर सीप का मुंह खुला हुआ था, वह उसी में गिर गई और क्या बन गई, मोती बन गई।
लोग यूं ही हैं झिझकते सोचते, जबकि उनको छोड़ना पड़ता है घर, किंतु घर को छोड़ना अक्सर उन्हें बूंद लो कुछ और ही देता है कर। तो क्या हुआ, जैसे ये बूंद झिझक रही थी निकलने के बाद कि मेरा क्या होगा, लेकिन आखिर में क्या हुआ कि वो एक सीप में गिरकर मोती बन गई। तो उसका जो एंड था वो बहुत अच्छा हुआ। ऐसे ही हम लोग भी झिझकते हैं जब भी हम किसी काम को करने चलते हैं या हमें अपने घर से दूर जाना पड़ता है, तो हम बहुत झिझकते हैं और बहुत सोचते हैं कि हमारे साथ क्या होना, क्या होने वाला है। लेकिन जब भी हम अपने किसी काम को करने के लिए घर से निकलते हैं, हम ठानते हैं, तो हमारे साथ भी वैसे ही अच्छा होता है जैसे बूंद के साथ अच्छा हुआ है। तो ये कविता किसने लिखी है? अयोध्या सिंह उपाध्याय जी ने। इनको हरि औध के नाम से जाना जाता है। सो आपको ये कविता कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और इसके अभ्यास कार्य हम अपनी अगली कक्षा में करेंगे। धन्यवाद।